तो सुने हैं कि जो अवधेश जी यहाँ बलि चढ़ाते हैं बकरे की, आपे कटवाते हैं क्या?
जी। नहीं, हमारा लड़का काटता है।
आपका लड़का काटता है, हैं?
हाँ हाँ।
तो जानवरों की जान ले लेते हो, दया वया नहीं आती?
अब कौन दया हो का सन 55 से का इनका स्थापना हुआ, उनकी माता जी इसके नाम पे का हैजा माई की पूजा कर दी।
हैं? हैं? तो कुछ पैसों कौड़ी दिए थे आपके बेटौना का?
तो हाँ, दिए 500 रुपया दिए थे जो काटते थे।
अच्छा अच्छा, जो काटते हैं उनको 500।
हाँ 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 हाँ।
अच्छा।
अब हैजा माई का खुशी रहा थी, चाहे बलि चढ़ावे चाहे जो करे, हैजा माई खुश वही पर रहा थी।
हाँ हाँ, अच्छा,
और वहाँ मंत्री जी का मतलब इनके छाया है, उनको अपन जिता देते हैं, हारते हैं कहाँ भाई।
हाँ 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 लोग।
जी, खाना दोनों बनता है, शाकाहारी बनता है, मांसाहारी बनता है।
अच्छा, हाँ हाँ, मतलब जो जिस बकरे की बलि दी गई उसको प्रसाद के रूप में लोग खाते हैं।
जो जिसको पसंद आता है वो खा के चला जाता है। हाँ, खाते हैं, सब कोई नहीं खाता, जो शाकाहारी है वो नहीं खाता, जो मांसाहारी है वो दौड़ता है खाने के लिए।
अच्छा, हाँ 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 हाँ। अच्छा, ऐसा क्या खास है भाई कि 9 बार के विधायक इस बार जो है मोदी लहर में, राम लहर में अयोध्या से जीत गए आपके अवधेश जी, ऐसा क्या है उनके अंदर?
तो माता जी उनके रूप में घुस गई है ना, माता जी उनको आगे आगे चला रही हैं, चलो तुम ऐसा करो बेटा तुम्हें प्रसाद मिलेगा।
हाँ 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 हाँ।
अब माता जी इसके अंदर घुस जाएंगी, वो उसको वो कौन हारने वाला है।
जब ये सांसद बने नए नए तो अखिलेश जी ने बोला कि अयोध्या के राजा हैं, तो आप ही बताइए, अवधेश के गांव वालों से पूछना चाहता हूं कि अयोध्या का असली राजा है कौन?
अयोध्या का असली राजा है भगवान राम जी।
भगवान राम। तो मित्रों, अभी मैं awdhesh Prasad जी के पैतृक आवास सुरवारी में खड़ा हूं और यही वो स्थान है जहां पे जो है उन्होंने पूजा करके और बकरे की बलि चढ़ाकर देवी माता को सिद्ध कर लिया है। और देवी माता ऐसी मेहरबान हुई है अवधेश जी पे कि भैया लगातार वो कभी चुनाव हारते नहीं, अजेय हो गए हैं। और इस बार milkipur उपचुनाव में उनके बेटे अजीत प्रसाद को टिकट मिला है। अब देखने वाली बात है, वैसे लड़ाई तो बहुत दिलचस्प है, क्या क्या जो है अपने बेटे को जीत दर्ज करवा पाते हैं, क्योंकि अवधेश की भी प्रतिष्ठा दांव पे है और Yogi adityanath जी की भी प्रतिष्ठा दांव पर है। तो ऊंट किस करवट बैठेगा आने वाला समय बताएगा। अभी हम खड़े हैं awdhesh Prasad Pasi जी के पैतृक निवास, पैतृक गांव है उनका सुरवारी, लच्छन तिवारी का पुरवा। और पीछे देख सकते हैं ये जो मकान है यही पैतृक उनका निवास है। यहीं पर पैदा हुए, पले बढ़े, राजनीति का ककहरा इसी गांव में रह कर के सीखा। हमारे साथ इसी सुरवारी गांव के स्थानीय लोग हैं। कैसे हैं मंत्री जी? अक्सर इनका जो नाम है वो मंत्री जी के नाम से संबोधित किया जाता है, क्योंकि 9 बार जो है विधायक रह चुके हैं और 6 बार से अधिक जो है कैबिनेट मिनिस्टर रह चुके हैं। और इस बार जो है मोदी लहर में अयोध्या से जो है उन्होंने सांसद बन करके जो कारनामा किया है, देश दुनिया में उनका नाम हुआ है। हमारे साथ गांव के अन्य लोग भी हैं और बातचीत के दौरान आज वो रहस्य उद्घाटन करने जा रहे हैं, वो आपको मैं रहस्य दिखाने जा रहा हूं जिसकी वजह से awdhesh Prasad अयोध्या की राजनीति में अजेय हो चुके हैं, उनको हराना असंभव है। एक ऐसी गोपनीय वो पूजा पाठ करते हैं, ऐसी तंत्र विद्या अपनाते हैं जिसके माध्यम से उनको हराना संभव ही नहीं, असंभव है। हमें गांव के लोगों ने बताया, प्रत्यक्षदर्शी, हर साल नवरात्रि के दिनों में यहाँ पर पूजा होती है। पूरी विधि क्या होती है, क्या है पूजा, पूरी जानकारी इन्हीं लोगों से लेंगे। आइए बातचीत करते हैं।
भैया जी नमस्कार, अपना नाम बता दीजिए।
नमस्कार जी, मेरा नाम हृदय राम।
ठीक है, अवधेश जी इसी गांव के रहने वाले हैं?
जी जी, यही मकान है उनका, पैतृक निवास।
अच्छा, यही वाला मकान है।
जी जी।
हाँ, ताला लगा है, आते वाते नहीं है क्या?
नहीं, आते हैं, फसल देखने आते हैं और चैत में और कुआर के नवरात्रि में पूजा होता है यहाँ पर।
हाँ हाँ हाँ, खेती बाड़ी करवाते हैं?
खेती बाड़ी करवाते हैं।
हाँ
एक आदमी है वही गांव का, भुलेपुरवा का, वही सब देखभाल करते हैं।
हाँ, कैसे व्यक्ति हैं आपके अवधेश जी?
बहुत बढ़िया है भैया।
अच्छा, आप गांव वालों की मदद वदद करते हैं?
हाँ, हम तो उन्हीं को। जी, मेरा तो जन्म से सिद्ध कर दिया उन्होंने।
अच्छा, क्या ऐसा भैया मेवा मिल गया आपको?
जी हाँ। मुझे नौकरी दे दी, रोटी पानी दे दिया। जी जी, सरकारी नौकरी दी मुझे।
नौकरी, सरकारी नौकरी, सच में?
जी, और क्या।
हैं, फिर तो आप लोग उन्हीं को वोट देते होंगे भाई साहब।
मैं तो जन्मजात।
अच्छा, मतलब जन्मजात आप अवधेशवादी हो गए।
हम्म, जी जी, समाजवादी हैं।
चलिए, कुछ अन्य लोग भी हैं, आइए इनसे बातचीत करते हैं। भाई साहब अपना नाम बताइए।
धर्मचंद यादव।
यादव जी, क्या कहना चाहेंगे, अवधेश जी कैसे व्यक्ति हैं?
<clears throat> जी, बहुत बढ़िया व्यक्ति हैं, बहुत अच्छे व्यक्ति हैं जी, बराबर आते रहते हैं जी।
अच्छा, गांव वाँव आते रहते हैं? अच्छा, आप लोगों से मिलते जुलते हैं?
साथ हाँ, शादी ब्याह होती है, न्योता देते हैं, आते हैं, मिल के घंटा 2 घंटा रुक के चले जाते हैं।
अच्छा।
बाकी पूजा पाठ यहाँ होता है तो समय देते हैं, आते हैं, आना जाना बराबर लगा रहता है जी।
हाँ जी। यादव जी, हमने सुना है कि अवधेश मंत्री जी ऐसी कोई गोपनीय पूजा करते हैं जिसकी वजह से उन्होंने सिद्धियां प्राप्त कर ली कि उनको हराना बहुत मुश्किल काम है।
हाँ, पूजा करते हैं नौ रात को।
अच्छा, तो चलिए वो स्थान दिखाइए, क्या पूजा होती है बताइए हमारे दर्शकों को।
स्थान ये है माता जी का जी।
जी, ये माता जी का स्थान है, ठीक है,
तो <clears throat> यहाँ नवरात्र में पूजा होता है।
इधर से दिखाओ ना।
यहाँ पर milkipur के और बीकापुर के लोग आते हैं, सब जात के लोग, प्रसाद खाना पीना खा के जाते हैं।
नीम का पेड़ सूख गया है।
सूख गया है, अब पुराना हो गया, सूख गया है, अब नया स्थापना होगा नीम का पेड़ का, तो हटा दिया जाएगा जी।
अच्छा, ये हटा दिया जाएगा। तो यहाँ पे क्या पूजा होती है, कैसी पूजा होती है?
माता जी की पूजा, माता जी की पूजा।
अच्छा, हैं, तो सुने यहाँ कुछ बलि वली भी दी जाती है।
वो तीसरे साल चैत में बकरे की बलि दी जाती है जी,
हाँ, बकरे की कितने बकरे की बलि दी जाती है?
कम से कम 2 बकरे की जी जी।
2 बकरे की। हैं, तो जानवरों की हत्या नहीं हो जाती है?
अब ये माता जी खुश रहती है जिस पे, तो माता जी क्या, जैसे माँ काली हैं तो माता जी जिस पे खुश रहती है, आदमी उनको खुश करता है।
हैं, हाँ हाँ।
अब जी जी जी, बहुत दिन से हम लोग नहीं जानते कब से चली आ रही है।
अच्छा, काली माँ को बलि चढ़ाई जाती है। तो ये परंपरा कितने सालों से चल? हाँ हाँ, सुने कि अवधेश के माता जी के टाइम से ये परंपरा चली आ रही है।
हाँ हाँ हाँ, बहुत पुराना, बहुत पुराना।
उनकी माता जी पहले यहाँ पूजा करती थी, मतलब ये सिद्ध स्थान है और ये कुल देवी है एक तरीके से जो है अवधेश जी की।
जी जी, करती थी, सिद्ध स्थान है। जी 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 जी।
अच्छा, तो बताइए और क्या क्या आयोजन होता है यहाँ पे नवरात्रि में? सुने बड़ी भीड़ भाड़ होती है।
हाँ, भीड़ होती है, milkipur के लोग आते हैं, बीकापुर के लोग आते हैं, मैं उनकी बिरादरी लेके ठाकुर ब्राह्मण तक आते हैं जी।
हाँ हाँ, सर्व समाज के लोग।
खाना दोनों बनता है, शाकाहारी बनता है, मांसाहारी बनता है, जो जिसको पसंद आता है वो खा के चला जाता है।
अच्छा, हाँ हाँ, मतलब जो जिस बकरे की बलि दी गई उसको प्रसाद के रूप में लोग खाते हैं।
हाँ, खाते हैं, सब कोई नहीं खाता, जो शाकाहारी है वो नहीं खाता, जो मांसाहारी है वो दौड़ता है खाने के लिए।
अच्छा, हाँ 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 हाँ। अच्छा, ऐसा क्या खास है भाई कि 9 बार के विधायक इस बार जो है मोदी लहर में, राम लहर में अयोध्या से जीत गए आपके अवधेश जी, ऐसा क्या है उनके अंदर?
तो माता जी उनके रूप में घुस गई है ना, माता जी उनको आगे आगे चला रही हैं, चलो तुम ऐसा करो बेटा तुम्हें प्रसाद मिलेगा।
हाँ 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 हाँ।
अब माता जी इसके अंदर घुस जाएंगी, वो उसको वो कौन हारने वाला है
पहले मुलायम सिंह यादव जी के बड़े करीबी थे, अब अखिलेश जी के जो है एकदम राइट हैंड है, बाएं बाएं दाहिने पे चलते हैं।
जी जी, एकदम एकदम करीब, बहुत करीब।
हाँ,
बहुत ही करीब और साफ, एक मुकदमा नहीं इनके ऊपर, मंत्री जी के ऊपर एक मुकदमा नहीं है, बेदाग नेता हैं।
हाँ। अच्छा। हाँ, बेदाग नेता है।
जी
लेकिन एक चीज बता दीजिए, आप उनके गांव के हैं, जब ये सांसद बने नए नए तो अखिलेश जी ने बोला कि अयोध्या के राजा हैं, तो आप ही बताइए, अवधेश के गांव वालों से पूछना चाहता हूं कि अयोध्या का असली राजा है कौन?
जी। अयोध्या का असली राजा है भगवान राम जी।
भगवान राम। तो क्या लगता है जुबान लड़खड़ा गई या अयोध्या वासियों को चिढ़ाने के लिए बोल रहे?
जुबान नहीं लड़खड़ा गई।
हाँ
जब वहाँ पहली बार लोकसभा गए हैं तो वहाँ लोग कोई अरुण गोविल आया तो जय श्री राम, जैसे इनको क्रोध आ गया, खुदकार आ गया, कुछ बोलो, तो विपक्ष वाले भी उन्होंने कहा कि जय awdhesh Prasad, तो ऐसा बोला गया है।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा। हाँ। अच्छा। नहीं, awdhesh Prasad से कोई, भगवान राम का ही तो दूसरा नाम अवधेश है, ठीक है, पर्यायवाची है राम जी का अवधेश, ठीक है।
हाँ हाँ बिल्कुल है, बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। जी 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 जी।
लेकिन जो अयोध्या का राजा बोले जाने से कुछ लोग नाराज हैं, खास करके अयोध्यावासी।
हाँ, अब नाराज वही हैं जो इनके खिलाफ एंटी पार्टी वाले हैं, बाकी जो उनको वोट दिए तो बहुत खुश हैं कि भाई राम नगरी में awdhesh Prasad आ गए, इससे बड़ी क्या बात है।
हाँ। अच्छा। हाँ हाँ हाँ, सही बात है। मतलब जमीनी नेता है, लोगों के सुख दुख में खड़े होते हैं।
हाँ जी भाई, इन लोगों को यही बुरा लगा कि नहीं इनको नहीं आना था, यहाँ तो राम को आना था, हम राम को लाएं।
हाँ हाँ हाँ। भैया लोकतंत्र है, जिसको जनता चाहेगी वो आएगा ना।
बात सही है, पर राम को लाने वाला है कोई यहाँ हिंदुस्तान में?
नहीं, कोई भी नहीं है, राम सबको लाते हैं, उनको कौन ला सकता है?
राम सबको लाते हैं, पर यही लफ्ज़ गलत बोला कि हम राम को लाए हैं, हम इनको लाएंगे, तो ये गड़बड़ा गया।
हाँ हाँ हाँ।
माता इनके पास में घुस गई, चलो बेटा awdhesh Prasad.
अच्छा, लेकिन अवधेश के गांव के लोग ये मानते हैं कि अयोध्या के असली राजा भगवान राम हैं।
बिल्कुल मानते हैं, एकदम सही है, बिल्कुल सही।
अच्छा अच्छा, milkipur का उपचुनाव होना है, सुनने में आ रहा है कि सपा से अवधेश के जो बेटे हैं अजीत प्रसाद, उनको टिकट मिल रहा है।
जी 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 मिल गया है।
अच्छा, मिल गया है। तो कैसे व्यक्ति हैं अजीत प्रसाद, आप लोग देखे हैं, मिलते उलते हैं?
ठीक है, बढ़िया है, बिल्कुल बिल्कुल मिलते हैं हम लोगों के, अच्छे हैं।
कैसे व्यक्ति हैं? अच्छा।
जिसका बाप सही है उसका बेटा सही नहीं होगा।
हाँ, तो क्या लगता है कि जीत पाएंगे milkipur?
चुनाव जीतेंगे।
अच्छा, लेकिन चुनौती बहुत तगड़ी होने वाली है इस बार।
जान रहे हैं, जान रहे हैं,
हाँ, क्योंकि योगी बाबा अपनी प्रतिष्ठा लगा दिए हैं milkipur में।
चोरी ना करें, चुनाव जीतेंगे।
हाँ, नहीं, एक बात बताइए कि विपक्ष वाले कई बार आरोप लगाते हैं ईवीएम हैक हो गई, क्या इस उपचुनाव में ईवीएम हैक हुई, बताइए।
बेईमानी नहीं करेंगे तो फिर।
इसमें भी 1 लाख से ऊपर जीतना था इनको।
हाँ भाई, हम ये कह रहे हैं कि जीते हैं तो अब ईवीएम तो नहीं हैक हुई ना, तो अनावश्यक लोकतंत्र पे आप लोग आरोप तो मत लगाइए ना।
नहीं वो नहीं, कोशिश करते हैं, ये कोशिश करते हैं, कुछ ना कुछ हरकत कर देते हैं, कहीं यादों को और कर जाता है।
हाँ हाँ, नहीं देखो, मीठा मीठा गप कड़वा कड़वा थू। भाई साहब, जिन राज्यों में आप जीतो, कांग्रेस जीतो, ठीक है, वहां पे ईवीएम अच्छी हो जाती है, और जहां पे हार जाओ जो है वहां कहते हो ईवीएम खराब है, तो ये तो कोई न्याय नहीं है।
नहीं, हम ईवीएम को नहीं कुछ कह रहे हैं फिलहाल, लेकिन जो मैं कह रहा हूँ इनको 1 लाख से ऊपर जीतना चाहिए था, लेकिन 54,000 जीते हैं।
हाँ हाँ। भाई अगर ईवीएम ईवीएम रोना है तो इस बार lallu singh और भाजपा वाले भी तो ईवीएम का रोना रो सकते हैं।
क्यों ईवीएम
देख सकते हैं, एक बार अपने कैमरामैन सहयोगी से बोलूंगा, यही सिद्धपीठ देवी माँ का वो स्थान है जहाँ पे पहले अवधेश जी की माता जी जो है पूजा पाठ करती थी, और यहाँ पर जो है 2 बकरे 3 बकरे की बलि चढ़ाई जाती है, प्रसाद स्वरूप जो है लोगों में बांटा जाता है, लोग खाते हैं और इस स्थान पे जबरदस्त भीड़ भाड़ होती है। और गांव के जो प्रत्यक्षदर्शी हैं, दादा जयराम जी की क्या नाम है आपके?
जय राम जय राम। रामपाल।
रामपाल।
हाँ
तो सुने हैं कि जो अवधेश जी यहाँ बलि चढ़ाते हैं बकरे की, आपे कटवाते हैं क्या?
जी। नहीं, हमारा लड़का काटता है।
आपका लड़का काटता है, हैं?
हाँ हाँ।
तो जानवरों की जान ले लेते हो, दया वया नहीं आती
अब कौन दया हो का सन हाँ, सन 55 से का औकात इनका स्थापना हुआ, सन 55 से नहीं है।
हैं? हैं हैं, मतलब देवी नाम, देवी माँ के नाम पे बलि चढ़ानी है।
हाँ दे, हाँ तुम, हाँ हाँ हाँ, बलि चढ़ानी उनकी माता जी सब का औकात, उनकी माता जी का औकात सब पूरा घर ढहाएगा रहा, बहिया आई सब कोई नहीं रहा।
हाँ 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 हाँ।
उनकी माता जी इसके नाम पे का औकात हैजा माई की पूजा कर दी तो
तो कुछ पैसों कौड़ी दिए थे आपके बेटौना का?
हाँ दिए 500 रुपया दिए थे जो काटते थे।
अच्छा अच्छा, जो काटते हैं उनको 500।
हाँ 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 हाँ, अब हैजा माई का औकात खुशी रहा थी, चाहे बलि चढ़ावे चाहे जो करे, हैजा माई खुश वही पर रहा थी।
अच्छा। हाँ हाँ।
और हाँ, मंत्री जी का मतलब इनके छाया है, उनको अपन जिता देते हैं, हारते हैं कहाँ भाई।
अच्छा। हाँ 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 हाँ।
हाँ, हमारे का औकात आग लग गई जी, का औकात दो घर एकदम जल के राख हो गया और कुछ मिला मिलावा नहीं है।
हम्म हम्म।
हाँ, बड़े बड़े अधिकारी अच्छे
कौने सरकार में जला रहा? अच्छा।
चुनाव पीरियड में और कईयों अधिकारी आए, सब कुछ आए, नेकपाल आए, गए नहीं, कोई नहीं मदद दिलवा पाए, गए का औकात भेंटे नहीं होते साहब।
हाँ। तो अवधेश जी के पास आप गए नहीं, कोई मदद नहीं दिलवा पाए? हाँ, नहीं तो ये तो गलत बात है भाई, आप सुरवारी से उनके गांव पे हैं और बलि चढ़ाने में आप जो है आगे रहते हैं, तो उनको मदद तो करनी चाहिए ना।
हाँ हाँ जी, हाँ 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 जी, हाँ
तो भाई अवधेश जी, अगर आप हमारा ये वीडियो देख रहे हैं तो आपके गांव के लोग हैं, इनकी क्या जो है मांग है, एक बार आप जरूर ध्यान दीजिए।
जी, हाँ। साहब एक लड़का है लंगड़ा लूला, उसकी का कहते औरत जो है वो का कहते बैठे बैठे चले, उसको भी नहीं, हमारे लड़के का हमारा भी घर जल गया, कुछ भी नहीं मिला है ना।
नहीं तो आप लोग अवधेश के पास गए नहीं अपनी मांग लेकर, फरियाद लेकर?
जी का औकात जी गए थे, का औकात मिले नहीं, सुनते नहीं।
वो हम तो सुने हैं बड़े अच्छे आदमी हैं, कई लोगों की नौकरी लगवा दिए हैं।
हाँ अच्छे तरह से, हाँ जी सुनते नहीं है, हड़बड़ हड़बड़ बैठत रह रहा है गाड़ी पे, हम गए बस का औकात चले कहीं फिर आए तो सुनते कब से मिलते नहीं ना।
हाँ, अब क्या करें बेचारे, मंत्री हो गए, सांसद हो गए, समय रहते ना हुए उनके लगे।
हाँ हाँ, तब से समय रहा नहीं करते, मिलते नहीं, भेंटे नहीं होते जी।
हाँ, लेकिन कम से कम गांव वाले को तो समय देने के चाहिए।
हाँ, समय दे जाए का औकात, अब पता नहीं कब आओ साहब, हम पता ही नहीं पाए, अनपढ़ आदमी उठा छाप है ना, है ना, है ना जी।
हाँ हाँ हाँ। आप भैया यादव जी से मिलो, वही तो है संपर्क कराए दी हैं।
हाँ
देखिए कुछ महिलाएं हैं, अवधेश जी के गांव सुरवारी में खड़ा हूं, उनके पैतृक आवास पर, उनका घर भी यही है।
जी, हाँ
क्या नाम है माता जी आपका?
राजकुमार।
राजकुमारी। तो आप बताइए, अवधेश जी से बातचीत होती है, क्या लगती हैं रिश्ते में?
जी, जो हमारे ससुर लगते हैं वो।
अच्छा, तो आप घूंघट वूंघट निकालती हैं?
नहीं, घूंघट वूंघट नहीं निकालते हैं।
हाँ, कभी बातचीत हुई, क्या बोले हैं आपको?
जी जी, आते आते हैं, हम चाय पानी कराते हैं। ये हमारा ही घर है बगल में, हम सर्विस दिलवाए हैं, हमारे पति को सर्विस दिलवाए हैं।
अच्छा, आप उनके पटीदार हैं। अच्छा अच्छा, सब उन्हीं की देन है।
हम उन्हीं की देन है सब कुछ जो कुछ हमारे पास है। जी जी।
नहीं भाई, अगर सरकारी नौकरी मिल गई तो घर की स्थिति बदल जाती है।
जी। जब आते हैं, बहुत अच्छे हैं।
कैसे आदमी हैं?
जब आते हैं हम उनको चाय पानी कराते हैं, पानी पिलाते हैं, चाय बना के पिलाते हैं, बंद रहता है यहाँ।
अच्छा अच्छा।
बहुत अच्छे हैं हमारे लिए तो सर।
तो ये बार तो भाई सांसद बन गए विधायक से।
जी जी जी।
हाँ, तो खुश हैं आप लोग?
हम बहुत खुश हैं। जिस दिन वो जीते हैं हम लड्डू बँटवाए, हम गोला भी दगवाए।
अच्छा। हाँ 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 हाँ। अच्छा, ये देखो भैया, एक नई नई दुल्हन बुल्हन भी हमको दिख गई हैं awdhesh Prasad जी के गांव में। आइए आइए, जो है नई की दुल्हनिया से भी बात कर लेते हैं। जी भाभी जी, क्या नाम है आपका?
बात बोलो
आशा देवी।
आशा देवी, यही गांव के रहने वाली हुए?
यस।
अच्छा, अवधेश जी को देखी हैं कभी, मिली उली हैं?
देखे हैं।
हाँ, तो वहाँ वहाँ नीली बत्ती लगाए के जो न है गाड़ी काफिला आवत हुए हैं?
नहीं, आते हैं, देखे हैं, पर मुलाकात नहीं हुई।
हाँ, अच्छा, मुलाकात नहीं हुई। अच्छा, तो का कुछ समस्या समस्या आपको कहे का? आवास वावास मिला भाई, शौचालय वगैरह मिला भाई?
नहीं, हमको नहीं, आवास कुछ भी नहीं मिला।
कुछ ना है, सरकारी योजना का लाभ नहीं मिला?
कुछ भी नहीं मिला है।
तो आप देख सकते हैं मित्रों, awdhesh Prasad जी के गांव की महिलाएं हैं और ये कह रही हैं कि इनको आवास और तमाम योजनाओं का लाभ नहीं मिला। कभी उनसे मिले नहीं अपनी शिकायत लेकर के?
नहीं।
तो भाई जब जावे नहीं करेंगी तो क्या उनको सपन आ रहा है, सपन फुराता है का अवधेश?
नहीं, हम नहीं जाते हैं, पर हमारे ससुर जी जाते हैं ना।
हाँ, अच्छा। तो चलिए आप जाइए, और अगर अवधेश जी तक ये वीडियो जाता है तो हम भी अपील करेंगे कि भाई उनके गांव के ही लोगों को जो है सरकारी योजना का लाभ मिले। तो मित्रों अभी मैं awdhesh Prasad जी के पैतृक आवास सुरवारी में खड़ा हूँ, लच्छन तिवारी का पुरवा, और ये प्राचीन जो है यहाँ पे कुआं है, जगत भी बनी है, और यही वो स्थान है जहाँ पे जो है उन्होंने पूजा करके और बकरे की बलि चढ़ाकर देवी माता को सिद्ध कर लिया है। और देवी माता ऐसी मेहरबान हुई है अवधेश जी पे कि भैया लगातार वो कभी चुनाव हारते नहीं, अजेय हो गए हैं। और इस बार milkipur उपचुनाव में उनके बेटे अजीत प्रसाद को टिकट मिला है। अब देखने वाली बात है, वैसे लड़ाई तो बहुत दिलचस्प है, क्या जो है अपने बेटे को जीत दर्ज करवा पाते हैं, क्योंकि अवधेश की भी प्रतिष्ठा दांव पे है और Yogi adityanath जी की भी प्रतिष्ठा दांव पर है। तो ऊंट किस करवट बैठेगा आने वाला समय बताएगा। वीडियो आपको कैसा लगा लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।